नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट मिसाइल को लेके, और अभी हम इंडिजिनस मिसाइल की नहीं बल्कि इंपोर्टेड मिसाइल के बारे में बात करने वाले हैं। वैसे जिन मिसाइल के बारे में हम लोग अभी बात करने वाले हैं ये सब पहले से हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन नई बात यह कि अभी इन मिसाइल्स को भारत में ही बनाया जाने वाला है। तो अभी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक indian एयरफोर्स की तरफ से additional R-27ET1, X-31P और आर सेवेंटी थ्री ई जैसे मिसाइल को खरीदने का फैसला किया जा रहा है, यानी कि अभी इनकी एक एडिशनल ऑर्डर को भी प्लेस किया जाने वाला है। अब आप सोच सकते हैं कि हमारे पास अस्त्र जैसे वी वी आर मिसाइल पहले से ही मौजूद है जो कि हमारे इंडिजिनस मिसाइल है, तो हम अभी फिर से रशियन ओरिजिन मिसाइल को क्यों खरीद रहे हैं? तो बात दरअसल ये कि R-27ET1 दरअसल एक मीडियम रेंज की फॉक्स टू कैटेगरी की मिसाइल है जो कि डॉग फाइट के दौरान स्टेल्थ अटैक करने के लिए बहुत ही बेहतरीन होता है, और जब हम इसको लॉन्च करते हैं तब दुश्मन को इसका पता तक नहीं चलता है। जबकि अस्त्र मिसाइल की बात करें तो अस्त्र मिसाइल को हम जब लॉन्च करते हैं तो इसके लॉन्च होने के बाद दुश्मन को इसका पता चल जाता है, क्योंकि एक फॉक्स थ्री कैटेगरी का मिसाइल है, यानी कि रडार गाइडेड मिसाइल है। अब इसके बाद अगर आर सेवेंटी थ्री ई मिसाइल की बात करें तो आप सब जानते हैं कि इस मिसाइल की मदद से हमारी मिग ट्वेंटी वन एयरक्राफ्ट से अभिनंदन वर्धमान जी ने pakistan के एफ सिक्सटीन को मार गिराया था। और X-31P missile की बात करें तो ये एक एंटी रेडिएशन कैटेगरी की मिसाइल है जिसको खास करके रडार्स को टारगेट करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, और ये एक लॉन्ग रेंज कैटेगरी की मिसाइल है जो कि काफ़ी लंबी दूरी से ही दुश्मन के रडार्स को, एयर डिफेंस सिस्टम्स को टारगेट करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। जिस तरीके से हमारी रुद्रम सीरीज की मिसाइल, ये भी उसी कैटेगरी का मिसाइल होने वाला है, और ये सभी मिसाइल अभी हमारी सुखोई और मिग ट्वेंटी नाइन जैसे फ्लीट में इस्तेमाल किया जा सकता है। अभी इनमें से हर एक मिसाइल की लगभग दो सौ यूनिट को खरीदने का फैसला किया जा रहा है, और अब इन सभी मिसाइल को जिनको भी खरीदा जाएगा, यानी कि दो सौ दो सौ करके करीब छह सौ के आसपास मिसाइल को भारत में मेक थ्री कैटेगरी के अंदर बनाने का फैसला किया जा रहा है। इसके अलावा आप सभी ने बालाकोट एयर स्ट्राइक के दौरान इस्तेमाल होने वाली Crystal Maze missile के बारे में सुना होगा, जिसका रेंज करीब सौ किलोमीटर के आसपास है। ये एक टीवी गाइडेड बॉम्ब है जिसमें करीब अस्सी केजी के आसपास वॉरहेड का इस्तेमाल किया जाता है और इसको खास करके दुश्मन के बंकर्स को और कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और इसकी भी अभी करीब सौ यूनिट्स को खरीदने का फैसला किया गया, जिनको भारत में आगे चल के मेक थ्री कैटेगरी के अंदर बनाने का फैसला किया गया है। अगला update long range air defence system की तरफ से, और अगर भारत की सबसे ज़्यादा दूरी तक स्ट्राइक करने वाली एयर डिफेंस सिस्टम की बात करें तो एग्जिस्टिंग कंडीशन में वो s400 सिस्टम होने वाली है। इसके लिए दो हज़ार अठारह में भारत और रशिया के बीच एक डील को फाइनल किया गया था और इसमें भारत की तरफ से s400 सिस्टम की टोटल पाँच रेजिमेंट को खरीदा गया था।
इस टोटल डील की जो कीमत था वो करीब पैंतीस हज़ार करोड़ के आसपास की थी और इस डील में किए गए वादे के मुताबिक रशिया को 2023 तक भारत को सभी पांच रेजिमेंट यानी कि S four hundred regiment को डिलीवर करना था। लेकिन बीच में रशिया और यूक्रेन के बीच लड़ाई शुरू हो गया था और इस वजह से रशिया की तरफ से भारत को अभी टाइम पर S four hundred system को डिलीवर करने में परेशानी हो रही है। हालांकि लड़ाई के बावजूद भी रशिया की तरफ से पहले से ही भारत को S four hundred system की तीन रेजिमेंट को टाइम पर डिलीवर कर दिया गया था, लेकिन बाकी बचे हुए दो रेजिमेंट को भी डिलीवर करने में रशिया को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। और अभी रशिया की तरफ से अभी नहीं बताया जा रहा कि इनको कब तक भारत को डिलीवर किया जाएगा, यानी कि कब तक इसको भारत को रशिया डिलीवर कर सकता है। इस बात को लेकर अभी भारत और रशिया के बीच प्रॉपर डिस्कशन भी होने वाली है। इस बीच भारत की तरफ से अपनी S four hundred system की लगभग तीन ही रेजिमेंट को China और pakistan के बॉर्डर करीब डिप्लॉय किया जा रहा है, जिनको अभी फुली ऑपरेशनल कहा जा सकता है। इस बीच अभी यह भी सुनने को मिल रहा है कि हमारी डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल की तरफ से भी indigenous long range surface to missile system को डेवलप करने के लिए क्लियरेंस दे दिया गया, जिसे अभी प्रोजेक्ट कूसा का नाम दिया जा रहा है। और इसके अंदर अभी भारत की तरफ से S four hundred range को मैच करने लायक सरफेस टू missile सिस्टम को इंडिजिनस तरीके से ही डेवलप किया जाएगा। इसके लिए अभी करीब इक्कीस हज़ार सात सौ करोड़ को सैंक्शन किया गया और बताया जा रहा है कि इसमें अभी तीन अलग अलग तरह के इंटरसेप्टर मिसाइल को डेवलप किया जाएगा, जिनकी रेंज 150 किलोमीटर, 250 किलोमीटर और 350 किलोमीटर तक होने वाली है। और इसके साथ ही एक नई रडार को भी डेवलप किया जाने वाला है, जो कि इन सिस्टम की प्राइमरी सर्च रडार होने वाली है। और ये रडार करीब 600 किलोमीटर ट्रैक कर सकता है, जिससे हम pakistan तो क्या तिब्बत ऑटोनोमस रीजन में मौजूद चाइनीज एयरवेज से टेक ऑफ करने वाले हर एक एयरक्राफ्ट को ट्रैक कर पाएंगे। और अभी ये भी बताया जा रहा है कि इन सिस्टम की लॉन्ग रेंज किल प्रोबेबिलिटी करीब 98.5% के आसपास होने वाली, जो कि इनको फ्यूचर में बहुत ही खतरनाक सरफेस टू मिसाइल सिस्टम की लिस्ट में ऐड करने वाला है। अगला अपडेट भारत और China की तरफ से है। भारत और China के बीच पिछले तीन सालों से उससे ज़्यादा समय हो गया है बॉर्डर में टेंशन चल रहा था और आज भी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब खास करके लद्दाख रीजन में भारत और China की तरफ से अपनी अपनी ट्रुप्स को डिप्लॉय करके रखा गया। वैसे China की बात करें तो China हमेशा से ही लद्दाख Arunachal Pradesh को अपने कब्जे में लेने की कोशिश करता है और भारत के साथ इस वजह से बॉर्डर को लेके China का मतभेद चलता आ रहा है। अभी के लिए लद्दाख में हालांकि भारत और China के बीच बॉर्डर में तनाव काफ़ी कम है, लेकिन अभी रिसेंटली सैटेलाइट इमेज से पता चला है कि China की तरफ से अभी Arunachal Pradesh की करीब अपनी ट्रूप्स को डिप्लॉय करना शुरू किया जा चुका है और काफ़ी हद तक चाइनीज ट्रूप्स को Arunachal Pradesh की बॉर्डर करीब बिल्डअप करते हुए देखा गया। खास करके तवांग के काफ़ी करीब China की तरफ से अभी काफ़ी हद तक अपनी ट्रूप्स को डिप्लॉय किया जा रहा है, साथ ही अपनी रोड्स और कनेक्टिविटी को और इंफ्रास्ट्रक्चर्स को डेवलप किया जा रहा है। और ये China की एक सोची समझी चाल रहती है, क्योंकि जब भी China की तरफ से किसी एरिया के ऊपर अपना कब्जा करना होता है और हक जमाना होता है तो वो सबसे पहले वहाँ पर रोड्स और इंफ्रास्ट्रक्चर्स को डेवलप करना शुरू कर देते हैं, ताकि कॉन्फ्लिक्ट के समय वहाँ पर मिलिट्री को और लॉजिस्टिक सप्लाई को ईजिली ट्रांसफ़र किया जा सकेगा। और अभी इसी वजह से हमारे डिफेंस फोर्सेस की तरफ से China के ऊपर काफ़ी कड़ी नज़र रखने का फैसला किया जा रहा है। और हो सकता है China जिस तरह की हरकत को पहले लद्दाख के साइड में कर चुका है, वैसी हरकत अभी China Arunachal Pradesh के साइड में भी करने की प्लानिंग कर रहा है। और आने वाले समय में जिस तरीके से लद्दाख में हमको फेसअप देखने को मिला था, वैसे ही हरकत अभी आगे चल के Arunachal Pradesh की साइड में भी देखने को मिलने वाली है। इस वजह से हमारे तरफ से भी Arunachal Pradesh के साइड में भी हैवी डिप्लॉयमेंट करने की कोशिश की जा सकती है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।